नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम राजा और आपका एक बार फिर से बहुत स्वागत है investment baba चैनल में। गाइज आज की इस वीडियो में मैं आपको एक स्टोरी सुनाना चाहता हूं और ये स्टोरी एक businessman के ऊपर है। दोस्तों, इस स्टोरी से आपको ये सीखने को मिलेगा कि अगर आपको अपने आइडिया पे भरोसा है, अगर आपको अपने जो आप कर रहे हो काम पर भरोसा है, तो आपकी फि-, आपको फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है। कोई अगर आपको कहता है कि तू नहीं कर सकता, आप बहरे बन जाओ, आप उसकी बात ही ना सुनो। अगर आपको लगता है आप कर सकते हो, आप अपने आइडिया पे वर्क कर सकते हो, तो आप करो, आप किसी की भी मत सुनो। तो ये कहानी कुछ इसी तरह से है। और दोस्तों, मुश्किल तब आती है, तब आप, आपके दिल को ठेस पहुंचती है जब आप अपना आइडिया लेकर अपने परिवार को बताते हो और वो आपको नकार देते हैं, तब आपके दिल को बहुत ठेस पहुंचती है। और उस वक्त आपको फैसला लेना होता है और आपको क्या करना है, और उसी फैसले के ऊपर निर्भर करता है कि आप सक्सेसफुल बनोगे कि नहीं बनोगे। जी दोस्तों, जो मैं आज आपको इस सामने स्टोरी लेकर आ रहा हूं, ये बिल्कुल इसी तरह से है। ये स्टोरी है Parteek Doshi की। अक्सर दोस्तों आपने देखा होगा जब लोग कॉलेज पास आउट कर लेते हैं, जब वो अपने पढ़ाई को कंप्लीट कर लेते हैं, तो उनका करियर बनाने का सपना होता है कि वो कॉलेज पास होंगे और अच्छी-अच्छी जॉब्स मिलेंगे, एक, एक सिक्योर जॉब्स की तलाश करते हैं। लेकिन जो Parteek Doshi थे बिल्कुल अलग थे, उनकी सोच बिल्कुल हटके थी। वो कॉलेज पास करने के बाद चाहते थे कि वो अपना कुछ काम करे, अपना बिजनेस करे। उनका माइंड एकदम बिजनेस वाला था, वो अपना कुछ करना चाहते थे, कुछ अलग जो आज तक किसी ने ना किया हो। तो दोस्तों Parteek Doshi का जो Parteek Doshi के पास एक प्रॉब्लम थी कि उनके पास ये तो था कि उन्होंने कुछ अपना करना है, कुछ अपना करना है, अपना बिजनेस करना है, लेकिन करना क्या है, कौन सा बिजनेस करना है, उनके पास ये आइडिया बिल्कुल ही नहीं था। और मैं आपको बता दूं, मैं आपको हर वीडियो में बताता हूं, अगर आपके पास किसी बिजनेस का आइडिया, बिजनेस होता क्या है, बिजनेस मतलब किसी के प्रॉब्लम्स के सोल्यूशन को ढूंढना। अगर आप अपने आसपास देखोगे तो आपको कई लोगों की प्रॉब्लम्स मिल जाएंगी, जो मतलब सेम लोगों की, बहुत लोगों की वही प्रॉब्लम होंगी। अगर आप उस प्रॉब्लम के सॉल्यूशन को लेकर आते हो तो आप उसे अपना बिजनेस बना सकते हो। तो Parteek Doshi के पास यही प्रॉब्लम था कि उनके पास कोई बिजनेस नहीं था, करना है तो क्या करना है उनको ये पता नहीं था। तो उनके पास यही सबसे बड़ा सवाल था। एक बार क्या था कि Parteek Doshi लोकल ट्रेन से सफर करते हुए धक्का खाते हुए गुजर रहे थे और उस समय बारिश का मौसम था, घर को लौट रहे थे और बारिश के मौसम में लोगों ने, आपको पता होगा कि काले रंग की एक छतरी आती जो लोग अब उससे ढकते हैं बारिश से बचने के लिए, तो उसी, उसी छतरी का ट्रेंड था, उस समय वही छतरी चला करती थी। तो उस छतरी की न, उस छतरी के ऊपर नजर Parteek Doshi की पड़ी, तो उन्होंने एक आइडिया निकाला, क्यों ना अब मैं मार्केट में डिजाइनिंग प्रिंटिंग वाली छतरी लेकर आऊं।
क्योंकि अभी इसका ट्रेंड नहीं था और उनके पास और कोई बिजनेस आइडिया भी नहीं था, क्योंकि उस समय मार्केट में बहुत सारे बिजनेस अवेलेबल थे। तो उन्होंने सोचा मैं अब अपनी छतरी लेकर आऊँगा जो कि डिजाइनिंग वाली और प्रिंटिंग वाली बहुत अच्छी लुकिंग में अच्छी होगी। तो उन्होंने ऐसा सोचा और उनको अपने आइडिया पे भरोसा भी था। अब उन्होंने ठान लिया था मैंने करना है तो यही करना है। तो Parteek Doshi ने जो अपना आइडिया बनाया, तो ये जो आइडिया था इन्होंने ना अपने घर वालों से शेयर किया, अपने परिवार वालों से शेयर किया। लेकिन परिवार वालों ने इस आइडिया को दुत्कारते हुए कहा, क्या तुझे इतना पढ़ाया लिखाया है छतरी बेचने के लिए? इतना पढ़ाया लिखाया तुझे छतरी बेचने के लिए? तो Parteek Doshi के दिल को बहुत ठेस पहुंची। तो उन्होंने वो बात को ना सुनते हुए, मैंने क्या कहा था, बहरे बन जाना है, बात को ना सुनते हुए अपने आइडिया पे भरोसा किया और अपने सफ़र के लिए आगे निकल पड़े। तो जब वो आगे निकल पड़े तो वो अपने घर पे बैठकर जब वो एक ब्लूप्रिंट तैयार किया करते थे अपने बिजनेस के बारे में, तो उनके दोस्त कहते थे ये तुम क्या कर रहे हो यार, कहते ये तुम क्या कर रहे हो। तो Parteek Doshi का जवाब सुनिए। Parteek Doshi कह रहा है मैं Umbrella का बिजनेस करना चाहता हूँ, मैं यही बिजनेस करूँगा। उसका जो गोल था, उसका जो, जो उन्होंने सोच लिया था, बस अब उसी पे टिक गए थे। दोस्तों अगर आप सक्सेसफुल होना चाहते हो, यहां से एक पॉइंट सीख लो, या तो अपने पास एक ही ऑप्शन रखो जिस काम में आप सक्सेसफुल होना चाहते हो, एक ही ऑप्शन रखो, करना है तो यही करना है, ये बात हमेशा याद रखना। तो Parteek Doshi ने कहा अब मैं यही आजमा के देखूंगा, क्योंकि दोस्तों अगर आप कोई काम करना चाहते हो, अगर आप वो काम नहीं करते हो तो आ, आने वाले समय में आपको पछतावा ही होगा। तो Parteek Doshi ने सोच लिया था मुझे कोई पछतावा नहीं करना है, जो मैं करना चाहता हूं वो करके रहूंगा। तो फिर उन्होंने ब्लूप्रिंट तैयार कर रहे थे, तो उन्होंने सोचा, उसने उन्होंने क्या किया, बहुत सारे डिज़ाइनर से अपने मनपसंद के डिज़ाइंस बनवाए छतरी के ऊपर और वो उसे लेकर पब्लिशर्स के पास गए। तो बहुत सारे पब्लिशर्स ने उनके इस जो छतरी पे डिज़ाइन बनाने का प्लान था रिजेक्ट कर दिया। वो कहता है हम हमको इस सब चीज़ में इंटरेस्ट नहीं है, हमको ये आप, आपका डिज़ाइन अच्छा नहीं लगा, ऐसे बोलते हैं। तो लगभग 11 पब्लिशर के पास जाने के बाद उनको रिजेक्शन ही मिली और बार-बार हर शॉप से, लेकिन वो जाते रहे क्योंकि उनको भरोसा था कोई ना कोई तो उनकी आइडिया की कदर करेगा, कोई ना कोई उनके आइडिया को समझेगा। तो 11 रिजेक्शन के बाद Parteek Doshi 12वें जब पब्लिशर के पास गए तो उनको Parteek Doshi का आइडिया बहुत ही यूनिक और बहुत ही अच्छा लगा। वो एग्री कर गए इनके जो डिजाइन थे उनको छतरी पे प्रिंट करने के लिए पब्लिशर। तो जब वो एग्री कर गए तो इनका आ, काम अच्छा चलने लगा। लेकिन छः महीने की मेहनत के बाद Parteek Doshi ने सिर्फ 800 छतरी बेची थी, सिर्फ 800 छतरी।
छः महीने की मेहनत के बाद तो एक दोस्त ने उनको सुजेशन दिया, भाई तू ऐसा कर, ये जो छतरी वाला काम है ना तेरा, तो इसको ऑनलाइन ले जा, ऑनलाइन इसको छतरी को बेच। तो Parteek Doshi ने अमेज़न पे अकाउंट बनाया, तो वहाँ पे जब उन्होंने छतरी के डिज़ाइंस अपने बहुत सारे छतरी अपलोड किए तो उनको डर लगा था कि मेरी छतरी कोई ख़रीदेगा कि नहीं ख़रीदेगा। तो उन्होंने अपने पापा को कह दिया, पापा एक काम करना, एक छतरी तुम बाय कर लेना ताकि मुझे तसल्ली हो जाए। लेकिन जैसे ही उन्होंने छतरी अपलोड किए तो उनकी छतरी की जो बिक्री थी ना, धड़ाधड़ बढ़ने लगी। लगभग उन्होंने कारोबार मिलियंस का कारोबार कर लिया था। तो दोस्तों Parteek Doshi ने अपना कारोबार बहुत बड़ा कर लिया था। उसके बाद उन्होंने वड़ा पाव, स्माइली जैसे कई डिज़ाइन अपने छतरी पे प्रिंट करवाए। तो दोस्तों इसी को कहते हैं कि अगर आपको अपने बिजनेस पे, अपने आइडियाज़ पे, अपने थॉट्स पे भरोसा है ना, तो लोगों की मत सुनो, बहरे बन जाओ। ये रूल हमेशा याद रखना, अगर आपको अपने ऊपर यकीन है तो बहरे बन जाओ। तो दोस्तों इसी के साथ दोस्तों मैं आपको अलविदा कहता हूँ, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो। जय हिंद, वंदे मातरम।